दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप अच्छे ही होंगे। दोस्तों इसका जो पिछला वीडियो जो था इसमें हम अंग्रेजी करना आपको रीडिंग्स कराए थे, यानी अंग्रेजी पढ़ना सिखाए थे। दोस्तों इस वीडियो में ये जो भी अंग्रेजी में लिखा हुआ है उसका हम एक एक वर्ड का हिंदी करेंगे, जिससे आपको आसानी में से जिससे आपको आसानी से अंग्रेजी का हिंदी करने आपको आएगा। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर फर्स्ट बार आए हैं, यानी पहली बार आप हमारे चैनल पर आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसी प्रकार के अंग्रेजी सीखने वाला वीडियो लेके आते रहते हैं जिसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से पहुंच जाएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। प्ले ग्राउंड। प्ले ग्राउंड का अर्थ होता है खेल का मैदान। प्ले का अर्थ होता है, अगर इसको अलग अलग पढ़ेंगे तो प्ले का अर्थ होता है खेलना और ग्राउंड का अर्थ होता है चारों ओर, लेकिन इसको एक साथ अगर पढ़ते हैं तो इसका मतलब होता है खेल का मैदान। Molly and her friend Bella were playing at the playground. Molly and, and का अर्थ होता है और, हर फ्रेंड उसकी मित्र, बेला, वेयर, वेयर का अर्थ होता है थे, प्लेइंग, प्लेइंग का अर्थ होता है खेल रहे, एट द प्ले ग्राउंड यानी खेल का जो मैदान था वहां पे मोली और उसके जो बे, बेला जो फ्रेंड थी वो वहां पे खेल रही थी। They were supposed to be taking turns on the swing. They, they का अर्थ होता है वे, वेयर का अर्थ होता है थे, सपोज्ड, सपोज्ड का अर्थ होता है कल्पना करना, टू बी, टू का अर्थ होता है की ओर, बी का अर्थ होता है होना, टेकिंग, टेकिंग का अर्थ होता है ले रहे, टर्न का अर्थ होता है मुड़ना, ऑन द स्विंग यानी झूला पर, यानी वे लोग जो थे वे झूला पे झूल रहे थे और एक कल्पना भी कर रहे थे। Molly counted to hundred, Molly hundred तक गिनी, व्हाइल जबकि Bella was on the swing. Molly यानी मोली गिनती गिन रही थी हंड्रेड तक और बेला झूला झूल रही थी, है ना। स्विंग का अर्थ होता है झूलना। Bella did not get off the swing. Bella जब हंड्रेड पुर गया तब भी बेला उस पर से वो जो झूला जो था उस पर से वो नहीं उतरी। डिड नॉट का अर्थ होता है नहीं और गेट का अर्थ होता है पाना यानी होना, यानी बेला हंड्रेड पुरने के बाद भी वो उससे नहीं उतरी थी। Bella I counted to hundred. Bella बोली कि मैंने सौ तक गिनती गिनी। इट्स माय टर्न, यह अभी मेरी बारी है। सैड मॉली, मॉली से ये बात बेला बोली कि मैं सौ तक गिनती गिन चुकी हूँ, अब मेरी बारी आ गई।
You counted too fast, तुमने तेजी से गिना। It's still my turn, या अभी मेरी ही बारी है। बेला सेड, यानी बेला बोली तुम जल्दी जल्दी गिन दी थी, है ना, ये अभी मेरी ही बारी है। मौली वाज अपसेट, मौली परेशान थी। She wanted to turn on the swing, वह भी झूला पर झूलना चाहती थी। What could she do, लेकिन वो क्या कर सकती थी, है ना। What could she do का अर्थ होता है लेकिन वो क्या कर सकती थी। Molly could tell the teacher, Molly ने क्या किया, अपने वो शिक्षक से कही। But her teacher always wanted them to try to solve problem first, लेकिन उसके जो शिक्षक जो थे वो बोले कि पहले तुम लोग आपस में इस जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर लो, है ना। What could she try, वो, वो क्या कोशिश कर सकती थी, है ना। व्हाट का अर्थ होता है क्या, कुड का अर्थ होता है सकना, सी का अर्थ होता है वो, ट्राई का अर्थ होता है कोशिश, यानी वो क्या कोशिश कर सकती थी। She decided to try using on, उसने निर्णय किया कुछ यूज करने का। आई मैसेज, मैं मैसेज करता हूँ। That means to tell the other person how you are feeling, यानी उसने बोला कि मैं अब दूसरे जो आदमी है उसको मैं ये बात कहती हूँ, है ना, तुम देखो मैं उस, बोलती हूँ उसको। Why you feel that way, आप ऐसा क्यों महसूस करते हैं। And what they can please do to make it better, can please do का अर्थ होता है क्या कर सकते हैं, टू मेक इट बेटर, यानी जब ऐसा सिचुएशन आपको आ जाए तो आप इसे बेहतर बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे इसके जो राइटर हैं ये पूछ रहे हैं।